हेलो और वेलकम माई दियर स्टुडेंट्स आई आम सलमान अमत और इंट फ्रॉम आइटी धन्वार और यह मोर दान सिक्स यह उप एक्सपिरियंस तो चलिए आज क्लाश स्टार्ट करते हैं कि रच कर लिया कैसे करते हैं आज हम लोग बात करेंगे रच करेंगे रच्छार्ल नंबर के बारे में इर इरच्छ läμमर क्या होता है यह मैंने फस्ट लेक्सर में of p by q where p and q are integers and q not equal to 0 that is called irrational numbers example भी क्या होता वो में हमने clear कर लिया था अब देखते हैं हम लोग आज क्लास में प्रूफ करेंगे कुछ जैसे कि पूछा जाए कि अगर root 2 अगर irrational है तो उसे प्रूफ किजे कि वो irrational कैसे है ठीक है सबसे पहली बात कि irrational number कौंकं से root होते हैं for example अगर मैंने कहा कि root x यह root x irrational कब होगा root x is irrational कब when x is positive integer x क्या होगा positive integer होगा अब वो positive integer 4 भी तो हो सकता है तो अगर यहां 4 आएगा तब तो वो irrational होगा नहीं तो मैंने क्या बोला कि x is positive integer उसका form कैसा होगा तो याद रखना कि वो positive integer जिसका perfect square नहीं बनता हो वो positive integer यहां पर होगा जो perfect square ना हो अगर वो number यहां पर रहेगा तो वो root something irrational बन जाएगा for example मैंने क्या बोला when x is positive integer which is not perfect square perfect square नहीं होना चाहिए root के अंदर अगर perfect square होगा तो वो irrational नहीं वो rational बन जाएगा ठैक है अगर perfect square नहीं हुआ तो जो भी अंदर put करेंगे number वो सारे root जो होंगे वो हमारे irrational number होंगे for example under root 2 2 is not a perfect square under root 3 3 is not a perfect square under root 4 4 जो होता है वो perfect square होता है किसका होता है वो 2 का perfect square होता है ठीक है 2 का स्वार करने पर 4 आएगा तो under root 5 under root 6 under root 7 under root 8 under root 9 9 is the perfect square 3 का that's mean root 9 तुमारा नहीं होगा root 10 root 11 इस तरह से हो जाएगा तो simple से बात है कि root के अंदर अगर कोई positive integer है जो की perfect square नहीं है जो की perfect square नहीं है तो हम कहेंगे कि वो root x जो root के value होगी वो irrational number होगी और यहाँ पर हम उसी को use करने वाले हैं यह तो basic चीज हुआ irrational का ठीक है तो आगे बढ़ने से पहले हमें एक theorem देखना है वो theorem क्या कहता है theorem कहता है कि अगर let's say p कोई prime number है let's say p be a prime number and we take a be any positive integer p हमने assume कर लिया कि एक prime number है a हमने assume कर लिया कि एक positive integer है अगर यह दो चीज हमने assume कर लिया है अब कहाने सुनो अगर यह condition दिया है कि p divides a square that means वो prime number अगर किसे a square को divide करता है divide करने का मतलब exactly divide तो p जो है a को भी divide करेगा यह condition given है if p divides a square then p divides a for example मैंने बोला एक prime number है 3 मैंने कहा एक a है जिसकी value let's say 4 है sorry 6 है ठीक है अब इसने क्या बोला कि p a square को divide कर रहा है a square क्या होगी a square होगा 36 अब यह p a square को divide करेगा a square by p कितना हैगा 36 by 3 12 पी ने a square को divide करती कितना answer आया 12 डिवाइड होगे completely अगर यह condition सही है सही है तो यह p a को भी divide करेगा मतलब a की value कितनी है 6 divided by p is 3 how much 2 तो simple से बात है कि अगर p a square को divide किया तो p a को भी divide करेगा let's say अगर मैंने बोला कि मालो की a की value हमने ले लिया 4 p मालो मैंने लिया 3 तो क्या a square को p यहां पर divide करेगा नहीं करेगा 60 नों कभी 3 divide नहीं कर सकता है ठीक है अगर करता तो p a को भी divide करेगा इसलिए condition दिया गया है कि if अगर p a square को divide करेगा तब p a को divide करेगा तो यहां पर मेरा condition सही था for example अगर मैंने बोला कि p equal to 3 है और a is equal to मैंने assume कर लिया let's say 9 ठीक है तो क्या करेगा a square p को divide करेगा मतलब की 81 by 3 कितना आएगा 27 तो 81 को 3 divide कर दिया तो divide किया इसका मतलब की जो a है उसको भी p divide करेगा कितना आएगा 3 condition यह है कि अगर a square को p divide किया then a को p divide करेगा यह must है यह मैंने समझा दिया इस तरीके से ठीक है यह तो हमने अभी समझ लिए example से कि क्या होने वाला है बट हमें इससे proof करना है इस चीज़ को ठीक है proof ठीक है अब कैसे proof करेंगे वो देखो मैंने क्या बोला कि p एक prime number है let p b any prime number और क्या बोला गया and a b any positive integer condition क्या है condition है such that p divides a square ठीक है positive integer negative नहीं हो सकता है p जो है वो a square को divide कर रहा है यह मेरे condition पढ़ा था fundamental theorem of arithmetic उसमें कहा गया था कि किसी भी एक integer को किसी भी एक integer को हम prime factors के term में लिख सकते हैं यह हमने पढ़ा था कि we can write any composite number या any positive integer in terms of prime factors यह हमने पढ़ा था तो इसको यहां पर उसकर लेते हैं using fundamental theorem of arithmetic क्या बोलेगा कि a को कुछ a कुछ factors होगा prime factors क्या होगा मुझे इस number के बारे मैं पता नहीं है बट यह पता है कि इसको कुछ prime factors आएगा यह पकी बात पता है ठीक है तो let's say मैंने बोल दिया कि p1, p2, p3, p4 up to pn अब मुझे जब इस number के बारे मैं पता नहीं कि वो number कितना बड़ा है तो prime factors क्या है मुझे उसके बारे मैं पता नहीं है तो हमने assume कर लिया कि let's say p1, p2, p3 up to pn यह इसके factors होगे ठीक है अब एक बात और है किसी भी number का factor हो सकता है कि उसमें कोई prime number जो है वो repeat करता हो like 2, 2, 3, 3 इस तरह से repeat कर सकता है तो मैं यह कह सकता हूँ कि जो हमने p1, p2, p3, pn लिया है वो जरूरी नहीं है कि वो distinct हो जरूरी नहीं है कि वो सारा prime numbers अलग ही हो वो same भी हो सकता है ठीक है चलो where p1, p2, p3 up to pn be prime numbers which are not necessarily distinct मैंने क्यों लिख दिया कि यह जो prime numbers लिखा है हमने जो prime factors है p1, p2, p3, p4 वो सब distinct जरूरी नहीं कि distinct तो distinct का मतलब होता है एकदम अलग हो सकता है कि repeat कर रहा हो नहीं हो सकता है for example अगर मैं बात करूँ 24 का क्या कहाता है इसका prime factors 2 आएगा 2, 2, 2, 3 यह चारों इसके prime factors आएंगे इसमें 2 repeat कर रहा है न तो वही मैं कहाने चाहरा है कि हो सकता है कि repeat कर भी जाए और ना करें इसलिए मैंने बोला कि which are not necessarily distinct जरूरी नहीं कि वो अलग ही हो next अब बात यह है कि यह तो कहा कि a का यह prime factors आ गया p1, p2, p3, p4 यह a का आ चुका है मेरे पास next यहाँ बात हुआ था कि given क्या है given मुझे है a square को p divide कर रहा है अभी मेरे पास a है तो पहले इसका a square निकलते हैं a square का मतलब हो गया कि जो भी चीज़े a की है उसको दुबारा multiply किया जाए इसका मतलब क्या हुआ p1, p2, p3, p4, up to pn को एक बार और multiply किया किस से factors come back p1, p2, p3, p4, pn इसका हमने prime factors लिख दिया है multiple के यह सारे product के form में है अब a square अब क्या करेंगे इन दोनों का multiply कर देंगे multiply में क्या आएगा p1 into p1, p1 square, p2 into p2, p2 square, p3 square, p4 square, up to pn square यह किस के आ गया यह आ गया a square का कि a square के हमने बता दिया कि a तो यह हमारा था prime factors पनाई factor के product में था जब हमने a square निकाला तो यह चीज दुबारा आएगी multiply होगी multiply कर दो यही तो आएगा p1 into p1, p1 square, p2 square, p3 square, up to pn square यह हमारे पास a square के value आ गयी कि यह हमारा product of squares of prime factors है यहाँ तक clear है अब बात है question में कहा गया था कि p divides a square p जो है a square को divide कर रहा है अब बात यह है कि अगर a square का यह सब factor है ध्याम देना a square का यह सब अगर factor है सब multiple में है factors है तो और यह question में कहा मुझे है कि p जो है a square को divide कर रहा है that means p is the factor of a square यह कहेंगे न इससे क्या मुझे चला कि p is a factor of a square यह हमारा question में दिया हुआ है it is given that p is a factor of a square because p a square को divide कर रहा है अब अगर p a square का factor है और हमने बताया कि a square में यह सारे factors रिकर हैं तो हम कह सकते हैं कि p is one of them on it p in में ने से कोई एक होगा ही होगा यह तो पकी बात है a square के द hedge counterpart इतने सारे factors आए हैं और हमें पता है कि a square के एक factor of p भी है तो जरूरी है प्षिए पि we can write as P is one of what P1 यह कह सकते हो P is one of P1 P2 P3 up to Pn clear है यह question में given था उसके साब सामने बता रिया कि P P1 P2 से लेकर Pn तक में से कोई भी एक हो सकता है क्योंकि कि A2 यह सारे factors है और हम यह भी जान गया है कि P A2 का factor है इसका मतलब P इन में से कोई एक होगा P is one of them अब बात यह है कि अगर P इन में से कोई एक है अब उपर चलते हैं हम लोग हम लोग ने कहा क्या कहा था कि A is equal to P1 P2 P3 P4 से लेकर Pn तक अब यह मालूम चल गया कि P P इन में से कोई एक है तो मतलब कि P यहां पर कोई एक होगा अब इन में से कोई एक अगर P है तो वो एक factor हुआ कि नहीं हुआ अब हमें यह मालूम चल गया है कि जो हमारा P है वो प इन में से कोई एक है तो अगर इन में से कोई अगर एक है तो वो एक factor हुआ ना क्योंकि यहीं सब तो फॉर फैक्टर से ना तो यहां पर हमें मालूम चल गया कि therefore P जो है A का factor होगा therefore P is a factor of A P A का factor होगा और अगर P A का factor है इसका मतलब क्या हुआ कि P divides A अगर P A का factor है इसका मतलब P A को divide करेगा simple सी बात है तो यह हमारा proof हो गया कि अगर P A square को divide करेगा तो इसका मतलब P A को भी divide करेगा पक्की बात है तो at last हम जी कह सकते हैं कि therefore P divides A square अगर ऐसा है implies कि इंप्लाइ करता है कि P also divides A तो यहां से अभी यहां से प्रूफ हो गया कि P अगर A square को divide करता है तो P A को भी divide करेगा बस थोड़ा समझने का A में और कुछ है नहीं इसका proof किया गया इस तरह से मैं बता रहा है फिर से एक चीज़ कि बोला था कि A को positive integer है हम हमें पता है कि according to fundamental theorem of arithmetic A को हम prime factors के term में दिख सकते हैं वो prime factors क्या होगा मुझे पता नहीं है क्योंकि A भी मुझे पता नहीं है हमने assume कर लिया कि P1 से लेकर PN तक कुछ तो factors होंगे वह ज़रूरी नहीं कि यह सारे factors अलगी हों same भी हो सकते हैं इसने मैंने लिखा है कि which are not necessarily distinct ज़रूरी नहीं कि distinct हो अलग हो अब बात है A square ने कालना था तो A square किया था हमने इस चीज़ को दो बार multiply कर दिया दो बार multiply किया तो P1 square P2 square P3 square P4 square PN square तक हमारा A square के value आ गई अब बात था कि A square को P divide कर रहा है इसका मतलब P A square का factor होगा P is a factor of A square अब अगर P A square का factor है तो P अगर A square का factor है तो P इन में से कोई एक ही तो होगा क्योंकि हमने क्या बोला है कि A square का यह सा factor है तो P is one of them P1 से लेकर PN तक में कोई तो एक होगा तो इसलिए मैंने बोला कि P is one of P1 लेकर PN तक अगर P इन में सो कोई एक है तो ऊपर चलो यहाँ पर भी होगा भाई इन में सो कोई एक P होगा तो अगर P इन में सो कोई एक है तो वो क्या है A का factor है इसका मतलब P A को भी क्या करेगा P A का भी factor होगा इसलिए P A को divide कर दिया that means it is proof that if P divides A square then we can say that P must divides A also इसको आगे हम use करेंगे अपने जो proof करना होगा हमें irrational को वहाँ पर use करने वाले है इसको तो यह कभी कभी exam में आता भी है तो यह पता होना चाहिए So हमारा इसके बाद जो सबसे basic question है वो है proof that root 2 is irrational यह हमें पता है कि root 2 irrational होता है लेकिन हमें इस से proof करना है कि root 2 irrational होगा just start कैसे करेंगे हम सबसे पहले एक काम करते हैं कि देखो real number दोई तरके हैं या तो rational या तो irrational अगर कोई number rational नहीं है तो वो irrational होगा और अगर कोई number irrational नहीं है तो पकी बात की irrational दोई फोइन होगा एक होगा दूसरा नहीं होगा तो यहाँ अगर प्रूफ करना है कि यह number irrational है कि काम करते हैं हम लोग assume कर लेते हैं कि root two जो है मेरा rational है और उसका हम ट्राइ करते हैं प्रूफ करने का कि जो हमने एजुम किया है रूट टू रेशनल वो रॉंग है अगर यह हमने प्रूफ कर दिया तो वह अपने आप यह मालू चलिए लागा को दिया दाट सबसे पहला चीज़ तर फॉस्थ ए लेट से लेट आण αह से लेट लया की रूट टू लेगया है तो और हमें पता है कि यह rational किस form में होता है rational होता है P by Q form में होता और एक बत और धियार देखना है कि यहाँ पर जो rational लेंगे हम जो P by Q उससे हम simplest form में लेकर ही चलेंगे ठीक है जया जब भी हम भी आ बात करेंगे rational के बारे में तो यह एजूम यह by default रहेगा कि वो rational form जो है वो simplest form में है so let 2 let root 2 be a rational let 2 is a rational let 2 be a rational in the form of p by q in the form of p by q rational है rational क्या होता है p by q form में next where p and q are integers p और q क्या होंगे वो integers होंगे जो हमने पढ़ा है rational number में कि p by q p और q जो होता है वो integer होता है लेकिन मैंने क्या बोला कि यहां पर p by q जो हो simplest form में होगा so p और q और q का simplest form में है इसका मतलब इन दोनों का जो scf होगा highest common factor हो कितना होगा वो सिर्फ 1 होगा that means p and q are co-primes तो मैंने क्या बोला कि let aware p and q are integers and are co-primes co-primes का मतलब होता है दो number co-primes तब होते हैं जब दोनों का scf 1 हो जाए और जब मैंने बोला कि दोनों simplest form में है यह p by q तो दोनों का scf 1 होगा that means both are co-primes and q not equal to 0 यह condition होता है कि denominator 0 नहीं हो सकता है तो हमने assume कर लिया कि root 2 मेरा p by q form में है दोनों यह जो p by q form ही simplest form है यहां दोनों सिर्फ 1 ही factor हो सकता है और को factor नहीं होगा अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं अगर हमने 1 के अलावा और कुछ यहां पर प्रूफ कर दिया factor आ रहा है तो यह मैंने प्रूफ हो जाएगा कि जो हमने rational assume किया है वो हमारा rational नहीं है तो सबसे पहली बार कि root 2 जो है p by q form में है let's say right root 2 is equal to p by q यह हमने root 2 the whole square equal to p by q the whole square यह क्या बन जाएगा 2 is equal to p square by q square अब क्या करो q square कर लेकर वहाँ multiply करतो क्या बन जाएगा 2 q square equal to p square अब इस equation को ध्यान से देखो यह बताओ कि इस equation में 2 multiply हो रहा है q square से equal to p square इसका मतलब क्या हो रहा है अगर 2 यहां पर नीचे आ गया 2 अगर नीचे यहां दिखा गया इसका मतलब क्या होगा, कि p square को 2 क्या करेगा डिवाइट करेगा, यहां से मुझे यह मालूम चल गया that 2 divides P square because 2 को अगर नीचे लाओगे तो P square by 2 होगा मतलब 2 divides P square तो यहां से क्या मुझे माल चल गया कि 2 divides P square और हमने भी इस्ते पहले एक थिरम पढ़ा था कि अगर कोई prime number किसी square को divide करेगा तो वो prime number उस number को भी divide करेगा इसका मतलब अगर if 2 divides P square that means it implies 2 also divides P तो हमें यह क्लियर हो गया कि 2 जो है P को divide कर रहा है अगर 2 P को divide कर रहा है इसका मतलब क्या हुआ that 2 is a factor of P we can write as therefore 2 is a factor of P इसमें कोई डाउट नहीं है कोई number किसको divide करता है तो वो number उसका factor होता है मतलब कि completely divide करता है exactly divide अब आगे बढ़ते हैं अगर अब हम proof करना चाहेंगे कि 2 जो है Q का भी factor होगा कैसे करेंगे आप देखो हम क्या करते हैं इस equation में जो लिखा है 2 Q square is equal to P square इसमें काम करते हैं P क्यों assume कर लेते हैं let's say let P is equal to 2 C क्या assume कि हमने P जो है 2 C के बराबर है यह हमने assume कर लिया अपने मन से what is C C is a positive integer C एक integer है तो P को हमने assume कर लिया 2 C इससे फाइदा क्या होगा इसको जब उठाकर हम इस equation ने put करेंगे इसको मालों के equation number 1 है तो क्या बोलेंगे putting in equation 1 क्या हो जाएगा 2 Q square is equal to P square था न P क्या put करेंगे 2 C यह बन जाएगा 2 C the whole square अब क्या होगा यह 2 Q square is equal to 4 C square अब इसको इसको इकाम करता है हम लोग solve कर लेते है 2 से 4 गया 2 बार में क्या बचेगा Q square is equal to 2 C square ठीक है अब इससे क्या मन चल रहा है यहाँ पर 2 multiply में है तो वहाँ तर क्या होगा divide मतलब Q square by 2 और जब किसे number को 2 अगर divide कर रहा है इससे क्या मन चल गया हमें that 2 divides Q square और अगर कोई number किसे के square को divide कर रहा है तो वह number उसको भी divide करेगा that means it implies 2 divides Q और अगर ऐसा है कि 2 Q को divide कर रहा है तो हम यह कह सकते हैं कि 2 is a factor of Q therefore 2 is a factor of Q तो हमें दो चीज़ मिल गया पहला चीज़ 2 P का भी factor था और 2 Q का भी factor है तो हमने जो assume किया था कि that P and Q are co-prime that means इन दोनों का factor से 1 ही होना था लेकिन हमें क्या मिल गया कि P और Q का एक और factor है वो क्या है 2 तो जब एक और factor मिल गया तो क्या वो rational रहा तो वो rational नहीं रहा तो हम क्या कह सकते हैं कि this contradicts जो हमने assume किया था उसको contradict कर दिया this contradicts the fact that 2 is irrational क्या किया यह चीज़ जो है जो हमने proof किया भी यह contradict करता है उस fact को कि जो 2 rational था जो हमने 2 assume rational किया था इस fact को वो contradict कर रहा है इसका मतलब बोल सकते हैं root 2 is irrational तो हम कह सकते हैं कि root 2 क्या होगा irrational होगा ठीक है एक बाद समाझ लोग बढ़ियां से कि P by Q एक simplest form में था जहाँ पर P और Q जो था वो co-prime था that means सिर्फ SCF 1 आएगा तो जब root 2 को हमने P by Q form में लिखा तो इसको यहाँ पर हमने लिख लिया है root 2 is equal to P by Q root 2 को remove K square करके 2 is equal to P square by Q square Q square को यहाँ लिएकर multiply किया 2 Q square is equal to P square तो यह equation क्या बता रहा है कि 2 अगर नीचे लाओगे तो क्या करेगा 2 P square को divide करेगा और जब 2 P square को divide करेगा तो 2 P को भी divide करेगा यह हमने already theorem में देख लिया है next क्या किया हमने कि जब 2 P को divide कर रहा है that means 2 is a factor of P आगे बढ़ते हैं अब Q के लिए करना था तो हमने क्या किया इस equation में अब P को assume P के integer है किया हमने सिर्फ फिर क्या किया हमने P equal 2 C उठाकर इस equation ने put कर दिया तो क्या होगा 2 Q square is equal to 2 C का whole square that means 4 C square और जब इसको solve किया तो 2 से 4 गया 2 bar में Q square equal to 2 C square अब 2 यहां multiply में that means 2 यहां कर divide होगा तो Q square by 2 that means 2 Q square को divide करेगा तो 2 divides Q square and if 2 divides Q square by using theorem we can say that 2 divides Q और जब 2 Q को divide करेगा that means 2 is a factor of Q अब P और Q का तो एक और factor आ गया है वो कौन है? 2 है और हमने assume किया था कि हमारा P by Q simplest form में है that means factor सिफ बनाएगा तो यहां पर जो हमने assume किया था वो fact contradict कर गया this contradicts the fact that 2 is 2 is sorry root 2 is rational therefore root 2 क्या हो जाएगा rational हो जाएगा यह इसका completely proof है देखके बनियां से समझ जो so our next question is prove that root 11 is irrational अब हमने सीधा 11 पर क्यों पहुंच गया है तो अभी pattern मालूम चल जाएगा कि root 2 जैसे proof किया हमने root 11 यह वैसे proof करेंगे और कोई भी number हो root 3, root 5, root 7 वो सारा चीज वैसे ही proof होगा तो इसको मैं एक बार proof करका दिखा रहता हूँ सबसे बहला चीज हमने क्या assume किया था हमने assume किया था कि अगर इसे irrational proof करना है तो पहले इसे rational assume कर लेते हैं क्या करेंगे let root 11 be rational और अगर यह rational है इसका form क्या होगा P by Q एक काम करते है in the form of अब लोग बोलेगे कि बारा पी बाई क्यों ही उसके कर रहे है एक काम करते है इसको assume कर लेकर A by B कोई problem नहीं है कुछ भी यूज करो let root 11 be a rational number in the form of A by B where मैंने बताया था कि हम लोग simplest form लेते हैं नमर में तो A by B क्या होगा वहाँ पर where A and B are co-primes co-prime का मतलब वो integer है and Q not equal to 0 co-prime का मतलब हुगा कि स्सेफ विल भी 1 स्सेफ वनी होगा अब क्या करेंगे root 11 का मैंने बोला A by B form में क्या करेंगे squaring कर लो तो क्या बन जाएगा ये 11 उधर क्या बन जाएगा A square by B square वहाँ लेकर multiply करें क्या हो जाएगा 11 into B square is equal to A square अब अगर 11 को नीचे लेकर रहेंगे तो इससे क्या माल मुझे लेगा A square by 11 that means 11 A square को divide कर रहा है यहाँ स्क्या माल चल गया 11 divides A square और यह क्या करता simplify हमारा theorem कहता है कि 11 also divides A 11 divides A और अगर 11 A को divide कर रहा है इसका मतलब 11 A का factor होगा तब यह तो divide किया कोई भी चीज किसको अगर divide करता है exactly इसका मतलब वो इसका factor होता है तो therefore 11 is a factor of A इसको हम आजूम कर लेते हैं question number one तो एक तो आ गया कि A का 11 factor होगा अब हमें proof करना है कि B का भी factor 11 होगा कैसे करेंगे हम क्या करेंगे let assume कर लेते हैं A को अब 11 C के बराबर लगते हैं क्यों यह एक pattern समझो अगर हम 11 लेंगे यहाँ पर 11 के square क्या होगा 121 और 11 से कितने बार हो जाएगा 121 11 बार होगा तो फिर से हमें 11 मिल जाएगा तो जो भी number proof करना होगा irrational उसी number को यहाँ पर assume करेंगे तब हमारा easily वो proof हो जाएगा तो क्या उठा के इसका put करो putting in equation 1 क्या हो जाएगा 11 B square is equal to 11 C the whole square A square था यह put किया वहाँ पर 11 C का whole square यह क्या मन जाएगा 11 B square is equal to 121 C square 11 से कितने बार जाएगा 121 11 times B square is equal to 11 C square यह क्या proof कर रहा है कि 11 C square के साथ multiply में है वहां करोगा divide that means B square by 11 that means 11 divides B square 11 divides B square और हमें क्या यह क्या बता रहा है कि that 11 also divides B तो इससे यह मालक चल लगिया कि 11 अगर B को divide कर रहा है that means 11 is a factor of B therefore 11 is a factor of B और हमने जो आजूम किया था that A and B are co-primes वो fail हो गया कि SCF 1 होना यहां पर तो SCF 11 भी आ गया तो क्या बो सकते हैं सेम कहानी है अब रूट 3 बोलेगा तो यहां पर A is equal to something 3C लेलना 5 बोलेगा तो 5C उस तरीके से हम लोग यहां पर आजूम करका बना सकते हैं सेम मिधड है तो अब कोई भी रूट का question आएगा simple root वाला तो वो इस तरीके से बनेगा इसमें और भी questions है जो कि हम लोग next class में पढ़ेंगे देखेंगे और कैसे करते हैं कहीं पर अब plus में आएगा कहीं पर लिखा होगा 3 plus root 11 कहीं होगा root 5 plus root 7 उस तरह के और भी questions है जो कि हम लोग next class में समझेंगे तो आज का lecture यहां पर समाप्त हुआ अगर आज का lecture आप लोग को पसन आया देन like, subscribe, share and press the bell button to get the notification of the next lecture so for today thank you